हेलो दोस्तो वेलकम टू दा चैनल चैनल लेर्ण करते हैं और मेरा नाम है मनेशा तो आज हम लोग नेमिंग वर्ड्स याने की नाउन पार्ट टू पढ़ेंगे ओके तो जैसा कि हम जानते हैं ता नेम ओफ ए परसन प्लेस एनिमल और तिंग इसको डे नाउन इसके बारे में मैं पहले भी बता चुकी हूँ इसका वीडियो में पहले डाल चुकी हूँ मैं आई बटन पर डाल दूंगी जो मैंने पहले वीडियो डाला हुआ है ओके मैंने इसके बारे में पूरा इंट्रोडक्शन दिया है नेमिंग वर्ड्स के बारे में ओके तो ओल एनिमल्स people and places have a name सभी animals thing का नाम होता है people का नाम होता है places का नाम होता है like bat, patna, lion etc तो उसे ही हम naming words या फिर noun कहते हैं ठीक है सभी का अलग-अलग नाम होता है तो वही naming words कहलाता है तो चलिए noun हम सबसे पहले common nouns पढ़ते हैं अब जिसे example हमारा this is a girl her name is monika और second है this is also a girl her name is Priya निस दोनों girl है ठीक है और वो क्या है एक का नाम मोनिका है तो एक का नाम Priya है दोनों का special name है उनका अपना नाम है तो यहाँ पर जो girl हो गया ठीक है girl जो हमारा हुआ ना वो हमारा common noun में आ गया जैसे girl why ले लीजिए why में भी सबकी अलग अलग नाम होते है why's के तो why हमारा क्या होगे common noun में आ गया उसी तरह dog cat dog की एक अलग जाती होती है cat की अलग होती है books अब books में भी हमारा बहुत सारा होता है जैसी की raman होता है महाभारत होता है या फिर और भी अलग अलग कोर्स की किताबे होती है आपकी English की book होती है लेकिन कहलाते तो books है ठीक है तो books भी हमारा क्या हो जाएगा common nouns में आ जाएगा अब चलिए अब पढ़ते हम लोग proper noun तो proper noun names of countries people towns rivers months days pets etc. are called proper nouns अब जैसे country का नाम हो गया ठीक है people का नाम हो गया मतलब हमारा नाम आपका नाम ठीक है और country का नाम जैसे इंडिया पाकिस्तान नेपाल जो भी है और town जो हमारे सहर का नाम है river जितनी भी नदिया है उनका नाम फिर month के नाम महीनों के नाम देज के नाम दिनों के नाम और जितने भी हमारे पेट होते है cat, talk ये सब हमारा किसमे आ जाएगा तो proper noun में आ जाएगा लेकिन यहां हमें ये भी याद रखना होगा कि proper noun always begin with a capital later proper noun हम जब भी लिखेंगे तो उसका first later हमारा capital होगा small नहीं होगा अब चलिए इसकी कुछ examples देखते हैं जैसे months और days के नाम होगे January, March, Sunday, Monday ये सब इतने भी नाम होगे हैं वो proper noun में आ जाएगे अब जैसे month और building से जैसे चार मिनार, कुतो, मिनार, दाज, महर ये सब जितने भी building हैं बड़ी बड़ी वो सब क्या जाएँगे proper noun में आ जाएँगे अब festivals तो festivals में हमारा क्या जाएगा जितने में हमारे festivals है holy, Ramadan, Christmas, Eats, Diwali ये सब जितने भी सब उनके नाम भी हमारे proper noun में ही आएँगे और अब places तो places में जैसे अमेरिका, इंडिया, डैली और जितने भी city हैं और जितने भी countries हैं सारे उनके नाम और school, class, shop ये सब ये भी place में ही आते हैं इसकूल में हम लोग जाते हैं पढ़ते हैं, class में पढ़ते हैं तो ये सब भी places में ही आते हैं इसका मतलब proper noun में आ जाएंगे अब हमने इतना तो पढ़ लिए अब चली कुछ test देते हैं तो पहले हमारा book तो book हमारा क्या होगा? बिल्कुल होगा common noun में आता है why भी हमारा common noun में आता है red red हमारा नहीं होगा क्योंकि ये नहीं किसी persons का नाम है red हमारा noun में नहीं आएगा tiger आएगा क्योंकि tiger animal है तो वो noun में आएगा अब walk walk भी नहीं place का नाम है नहीं things का नाम है तो ये walk भी हमारा नहीं होगा ये भी verb है अब है lion तो lion animal है इसलिए हमारा noun में होगा सितर कार हमारा thing है तो वो भी नाउन में होगा इट वर्ब है इट नहीं होगा नाउन में कैट भी हमारा एनिमल होगा नाउन में फैट भी हमारा नहीं होगा क्योंकि नहीं एनिमल का नाम में नहीं प्लेस का नाम में यह हम बता रहे हैं कि वो फैट है, मोटा है तो ये भी हमारा noun में नहीं आएगा अब है जी ओ गो तो गो क्या noun होगा नहीं होगा क्योंकि ना किसी परसन का नाम है ना प्लेस का नाम है ना एनिमल्स का नाम है ना थेंस का नाम है तो गो हमारा वर्ब है गो noun में नहीं आएगा सेम उसी तरह सी ओ एमी कम जाएगा उसी तरह डॉग डॉग भी एनिमल का नाम है तो वर नाउन में आ जाएगा ओके दोस्तों तो ये क्लाश 2 के लिए था नेमिंग वर्ड उम्मीद है आप लोगों को पसंद आया होगा और दच्चे भी अच्छे से समझेंगे ओके फिर मेरे चैनल को सब्सक्राइब क झाल एको ये हाँ ने समझेंगे झाल दॉग।